हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को dtu delhi की एमटेक और एमबीए की डिटेल में ब्रांच वाइज प्लेसमेंट्स बताऊंगा। एवरेज पैकेज, हाईएस्ट पैकेज, कितने स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया, उनमें से कितने प्लेस्ड हुए एमटेक के सभी ब्रांचेस के, और एमबीए का बताऊंगा डिटेल में, और मास्टर कोर्सेज का जितने भी यहाँ पर है dtu delhi में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप dtu के बारे में नहीं जानते, और हाँ एक और बात, बीटेक की प्लेसमेंट्स मैंने कल कर दी थी, आप जाकर देख लेना, रिसेंट अपलोड्स में मिल जाएगा। अदरवाइज मैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर देख सकते हो, बीटेक की ब्रांच वाइज की है। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर मैं dtu delhi के बारे में बताऊं तो ये दिल्ली का ओल्डेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज है, सबसे फ-, पहला फर्स्ट इंजीनियरिंग कॉलेज, और आईआईटी दिल्ली के बाद बेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज है ये दिल्ली का, बहुत ही अच्छा है। और एनआईआरएफ रैंकिंग में भले ही, वैसे एनआईआरएफ में भी इसको अच्छी पोजीशन मिली है, बट ये बहुत से एनआईटीज से ऊपर है। अगर एनआईटीज से कंपेयर करें तो टॉप फाइव एनआईटीज से आप इसको बिल्कुल कंपेयर कर सकते हो। बहुत कमाल का है, प्लेसमेंट्स बताऊंगा तो खुद आपको पता चल जाएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ ये रिपोर्ट्स हाईलाइट्स बता देता हूँ। ये मैंने कल भी बताया था बीटेक वाली वीडियो में, बट इसमें सा-, सारे कोर्सेज इंक्लूडेड है, तो इसमें अगेन बता रहा हूँ, इस एमबीए, एमटेक सब इसमें इंक्लूडेड है। Twenty six hundred eighty four students ने रजिस्टर किया प्लेसमेंट में, उनमें से एटीन ट्वेंटी वन प्लेस्ड हुए हैं। इसमें बीटेक भी इंक्लूडेड है, सब बता रहा हूँ, आगे बताऊंगा कोर्स वाइज भी और ब्रांच वाइज भी। नाइनटीन नाइंटी ऑफर्स आए हैं और हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का dtu का eighty two point zero five lakhs per annum का है, जो कि बीटेक कंप्यूटर साइंस का है और, और भी ब्रांचेस का है सब, जैसे आईआईटी, वो मैंने बता दिया था उस वाले वीडियो में, जाकर देख लेना। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर कोर्स वाइज एवरेज पैकेज की बात करें तो बीटेक का 25 का है, जो कि इन्होंने गलत लिख दिया है। एमटेक में 26 का ये भी गलत लिखा है, आगे बताऊंगा। और एमबीए का ये सही लिखा है, nine point zero two lakhs per annum का एवरेज पैकेज है यहाँ पर एमबीए का। अब यहाँ पर मैं आपको कोर्स वाइज बता देता हूँ। अ, देख सकते हो इसके अंदर बीटेक का भी दिया हुआ है, एमटेक का भी है और एमबीए का भी है। यहाँ पर देखो 282 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है प्लेसमेंट के लिए एमटेक में, उसमें से 207 प्लेस्ड हुए हैं और 238 ऑफर्स आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 51.03 लैक्स पर एनम का है, एमटेक का है। और आगे बताऊंगा कौन सी ब्रांचेस में है ये हाईएस्ट पैकेज। अब एमबीए की बात करें तो 235 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया, उनमें से 115 ही प्लेस्ड हुए हैं, अप्रॉक्स 50% प्लेसमेंट हुआ है। ऑफर्स भी कम आए हैं, 50% के अप्रॉक्स 117। हाईएस्ट पैकेज 23.78 का है और ये बीटेक का है। लेफ्ट में डेटा, बीटेक वाली वीडियो अगर आपको अब देखनी है तो देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब यहाँ पर मैं एमटेक ब्रांच वाइज, सबसे पहले आर्टिफिशियल एमटेक एएफआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें, 25 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, उनमें से 21 प्लेस्ड हैं, 22 ऑफर्स आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 51.03 जिसकी बात कर रहे थे हम, इसी का है। और एवरेज पैकेज 19.58 लैक्स पर एनम का है। यार इतना अच्छा प्लेसमेंट हुआ है। बीटेक में ऐसी प्लेसमेंट्स देखने के लिए मिलती है, बट यहाँ पर एमटेक होकर भी कमाल का है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एमटेक में इतनी अच्छी प्लेसमेंट्स नहीं होती है, बीटेक के अकॉर्डिंग होती, इसमें भी अच्छी है। अब नेक्स्ट ब्रांच की तरफ चलते हैं।
यहाँ पर एमटेक वीएलएसआई है, ये भी बहुत अच्छा ब्रांच है, इसमें भी प्लेसमेंट्स बहुत अच्छी होती हैं। इसमें तो यार हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है, 24 आउट ऑफ 24 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं, 26 ऑफर आए हैं, एक्स्ट्रा दो ऑफर और। हाईएस्ट पैकेज 38.67 का है, बट एवरेज पैकेज 23.33 का है। अब आप खुद देख लो कितना ही अच्छा कॉलेज है dtu delhi. दो ब्रांचेस तो आपने देख ही ली, आगे और दिखाता हूँ। अब ये सिविल का सब ब्रांच है, स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग है ये एमटेक, जो कि सिविल के अंडर आता है। 21 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, उसमें से 16 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हो गए। सिविल एमटेक में इतनी अच्छी प्लेसमेंट रेट होता नहीं है, बट सच में बहुत अच्छा है ये। 18 ऑफर्स आए हैं, ए, सारे एक्सेप्ट हो सकते थे। हाईएस्ट पैकेज 8.4 का है और एवरेज पैकेज 5.87 का है। क्योंकि यार ये सिविल का है तो इसलिए थोड़ा सा पैकेज डाउन है अकॉर्डिंग टू अदर जो ऊपर के दो ब्रांचेस बताए हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं एमटेक कंप्यूटर साइंस का। 20 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, उनमें से 20 100% प्लेस्ड हो गए हैं, ऑफर भी 20 आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 36 लाख का है और एवरेज पैकेज 20.7 लाख पर एनम का है। बहुत अच्छी प्लेसमेंट्स हुई हैं। नेक्स्ट ये जो ब्रांच है जीटीई, ये है जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग। 20 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया, उनमें से 8 प्लेस्ड हुए हैं, जितने ऑफर्स आए सभी। हाईएस्ट पैकेज 8 लैक्स का है और एवरेज पैकेज 6.06 लैक्स पर एनम का है। तो इसकी भी प्लेसमेंट मैं ब्रांच के अकॉर्डिंग डिसेंट बोलूंगा। नेक्स्ट ये जो आईबीटी ब्रांच है, ये, ये है इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी। 19 स्टूडेंट्स में से सिर्फ 2 ही प्लेस्ड हुए हैं और ऑफर्स भी कम आए हैं, क्योंकि यार ये एक लोअर ब्रांच है, इवन एमटेक है। हाईएस्ट पैकेज की बात करें 10.5 लैक्स पर एनम का है, एवरेज पैकेज 8.76 लैक्स पर एनम का है। बट सच में कॉलेज बहुत अच्छा है, आप ऊपर के ये ब्रांचेस देख सकते हो और बीटेक की प्लेसमेंट देखना बहुत मजा आएगा। सच में बहुत अच्छा कॉलेज है। कुछ पिछले 2-3 साल में तो करोड़ों के पैकेज जाते थे, बट इस साल 82 लैक्स का हाईएस्ट गया है, बीटेक का बता रहा हूँ। वैसे एमटेक में भी करोड़ का पैकेज जा चुका है इस कॉलेज में, तो बहुत अच्छा कॉलेज है। नेक्स्ट जो ब्रांच है एसडब्ल्यूई, ये सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है। इसमें 18 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, 12 प्लेस्ड हुए हैं, ये 13 ऑफर्स आए हैं, 21 लाख का हाईएस्ट पैकेज है और एवरेज पैकेज 13.44 लैक्स पर एनम का है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, बैकग्राउंड से नॉइज आ रही होगी तो, आ रही होगी तो माफ़ी चाहूँगा। अब यहाँ पर बात करते हैं टीएचई, मतलब कि थर्मल इंजीनियरिंग। यार इसमें बहुत सारी ब्रांचेज है, बीटेक में 14-15 ब्रांचेज हैं, तो एमटेक में तो और भी ज़्यादा है। 17 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, 16 प्लेस्ड हैं, ऑफर्स भी बहुत अच्छे आए हैं, प्लेसमेंट रेट कमाल का है, हाईएस्ट पैकेज 10 लैक्स का है, एवरेज 7.88 का है, तो इसका प्लेसमेंट मैं बहुत अच्छा बोलूँगा। नेक्स्ट ये जो ब्रांच है पीईएस, ये है पावर सिस्टम इंजीनियरिंग। इसकी प्लेसमेंट्स भी बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है यार, देख सकते हो। इसकी प्लेसमेंट्स पर नजर डालते हैं, सारे प्लेस्ड हैं जितने भी रजिस्टर किया है, जित-, जिन्होंने भी 15 आउट ऑफ 15 और ऑफर्स भी 15 आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 22 लैक्स पर एनम का है और एवरेज 17.75 लैक्स पर एनम का है। यार सच में देखो टॉप की एनआईटीज जैसी प्लेसमेंट है, जैसे NIT Warangal, NIT Surathkal, NIT Trichy even. उसका पैकेज भी इतना कमाल का है। जो पावर सिस्टम का अभी प्लेसमेंट बताया 22 लाख का ही हाईएस्ट पैकेज है, बट एवरेज पैकेज 17.75 का है। अब प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बात करें, एमटेक प्रोडक्शन 14 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, 12 प्लेस्ड हो गए, 17 ऑफर्स आए हैं, वैसे सारे हो सकते थे प्लेस्ड। हाईएस्ट पैकेज 13 लाख का है और एवरेज पैकेज 9.11 का है। इवन इसकी भी प्लेसमेंट्स बहुत अच्छी हुई हैं।
अब यहाँ पर ई एन ई की बात करें, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, ये भी सिविल के अंडर आता है। थर्टीन स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है, उनमें से फाइव प्लेस हुए हैं, सिक्स ऑफर्स। देखो जो सिविल के अंडर है उनमें इतनी अच्छी नहीं हुई है। मैं हमेशा बताता हूँ ऑन कैंपस इतना अच्छा नहीं होता, बट ऑफ कैंपस बहुत अच्छा है सिविल, चाहे आप बीटेक का देख लो या एमटेक का देख लो। सेवन लाख का हाईएस्ट पैकेज है और एवरेज पैकेज 5.87 का है। और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना। नेक्स्ट यहाँ पर एमटेक एसपीडी है, ये सिग्नल प्रोसेसिंग है, आपने नाम सुना होगा, अगर आप करना चाहते हो तो आपको पता होगा signal processing, MTech signal processing. 11 students ने रजिस्टर किया है, 9 उसमें से प्लेस्ड हो गए हैं, 10 ऑफर्स आए हैं। इसका भी बहुत कमाल का है, हाईएस्ट पैकेज 38.67 का है और एवरेज पैकेज 26.96 का है, मतलब कि 27 लाख का एवरेज पैकेज है इसका। अब ये डीएससी है, data science, MTech data science, 11 students ने रजिस्टर किया है, उनमें से 8 प्लेस्ड हो गए हैं, ऑफर्स ही 8 आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 30.83 लैक्स पर एनम का है और एवरेज पैकेज 22.49 का है। अब जो नहीं जानते थे DTU के बारे में उन्होंने वो अच्छे से जान गए होंगे। वैसे रिव्यू भी इस पर जल्द लेकर आने वाला हूँ मैं सभी कोर्सेज के लिए 2024 एडमिशन के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर बायो है, ये बायो टेक्नोलॉजी नहीं है, इस बात का आपको ध्यान देना है, ये बायो इन्फॉर्मेटिक्स है, एमटेक बायो इन्फॉर्मेटिक्स। इसकी भी प्लेसमेंट्स बहुत अच्छी हुई हैं। इसके अंदर 8 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है और 8 प्लेस्ड है, बट ऑफर 5 आया है। या तो इसमें इन्होंने ऑन कैंपस, ऑन कैंपस तो I think नहीं, ऑन कैंपस ही सारी चीज़ें बताई हैं, इन्होंने लिखा गलत है, जैसे कि एवरेज पैकेज स्टार्टिंग में बताया था मैंने, गलत डाल दिया है इन्होंने। हाईएस्ट पैकेज 30 लैक्स का है और एवरेज पैकेज 13.8 का है, सच में बहुत अच्छा है। अब यहाँ पर एमटेक सी एंड आई की बात करें, इसका फुल फॉर्म यार आई थिंक मेरे को ध्यान आ नहीं रहा है, अगर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। 8 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है और जो करना चाहते हैं उन्हें पता ही होगा। 7 उनमें से प्लेस्ड हो गए हैं, 7 ऑफर्स आए हैं। हाईएस्ट पैकेज जो है इसके अंदर 26 लाख का है और एवरेज पैकेज 23.65 का है। हाईएस्ट और एवरेज में यार डिफरेंस देखो कितना कम है, मतलब यार सभी का प्लेसमेंट बहुत अच्छा हुआ है। अब नेक्स्ट यहाँ पर पी एस वाई है, power system and power electronics की बात करें, 5 आउट ऑफ 5 सभी प्लेस्ड हो गए, ऑफर्स 15 आए हैं। हाईएस्ट पैकेज 11.5 का है और एवरेज पैकेज 10.84 का है। एमटेक में यही चीज़ है कि लोवेस्ट पैकेज इतना कम नहीं होता और सच में बहुत अच्छा कॉलेज है, खुद आपने देख लिया होगा। वैसे एक चीज़ मेरे माइंड में अब आ रही है, जो सी एंड आई है ये है कंट्रोल एंड, इसका जो फुल फॉर्म है वो है कंट्रोल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन। अब यहाँ पर नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है एच एफ ई, इसके अंदर 4 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया, उनमें से सिर्फ एक प्लेस्ड है, ऑफर भी एक है, हाईएस्ट पैकेज एवरेज पैकेज मतलब एक ही है, 6 लाख का है। अब यहाँ पर एमटेक जियो की बात करें, 4 आउट ऑफ मतलब प्लेसमेंट हुआ ही नहीं है किसी का और पैकेज पता नहीं कैसे दे दिया है, इन्होंने गलत लिख दिया होगा, बट डेटा जितनी बताई मैंने सही है। अब यहाँ पर एमओसी की बात करें, माइक्रोवेव एंड ऑप्टिकल कम्युनिकेशन की, यहाँ पर 20 out of one student, sorry 2 out of 1 students placed है, ऑफर भी एक ही है, 6 लाख का है। अब यहाँ पर एमबीए की देख लो, दो ही है इसके अंदर, DSM and USME, 133 में से 73 एंड इसमें 102 में 42। पैकेज हाईएस्ट देख लो 14.5 का है, एवरेज पैकेज 8.96 का है और इसमें 23 का है और, अ, एवरेज पैकेज 9 का है। मैं कंपनीज और, और भी चीज़ें आपको बताऊंगा।
ये कुछ कंपनीज हैं, टॉप रिक्रूटर्स हैं, आपके स्क्रीन पे हैं, आप इनको अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। और यहाँ पर ये DTU का एलुमनाई नेटवर्क है, मतलब यार खुद आपने देख लिया है कितना अच्छा कॉलेज है ये। और यहाँ पर हमारी वीडियो भी कंप्लीट हो जाती है, वीडियो भी आपने देख लिया होगा कितना ही अच्छा है। तो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ। कल बीटेक पे प्लेसमेंट लाया था, आज एमटेक पर लेकर आया हूँ, क्योंकि आपने कमेंट किया था, इसलिए कमेंट जल्द से जल्द करो, नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। और कुछ भी पूछना है बताना हो वो भी कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेरी पर्सनल आईडी है। बाकी मिलते हैं कल की एक और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।